सुबह सवेरे उठकर आप घूमने निकलें और अचानक से रास्ते में धेर सारे पक्षी मरे हुए नजर आएं तो आप क्या समझेंगे शायद यही कि किसी उद्रती आपदा ने इन्हें अपना शिकार बना लिया या फिर ज्यादा ये सोचेंगे कि शायद हवा में जहर है ज इसके बाद अगर यही खटना हर साल किसी खास महिने में होने लगे तो आप क्या कहेंगे जाहिर है एक प्राक्रितिक रहस्य मान कर इसे जानने की कोशिश करेंगे ऐसा ही एक रहस्य असम के एक बेहत ही सुन्दर और छोटे से गाव चतिंगा का है कहा जाता है कि यहां साल में एक बार एक साथ कई पक्षी आत्म हत्या करने आते हैं मौनसून की बोजिल रात में जतिंगा के आस्मान पर मौत का काला साया मंडराने लगता है रोश्णी की योर पक्षियों के जुंड के जुंड आते हैं और काल के गाल में समा जाते हैं ये घटना शाम को लगभग साथ बजे से लेकर दस बजे के पीच होती है यहां सबसे आश्यरे की बात ये है कि कोई अकेला पक्षी आत्महत्या नहीं करता बल्कि सामुहिक रूप से सभी पक्षी आत्महत्या कर लेते हैं वहीं इस घटना में कोई एक प्रजाती का पक्षी शामिल नहीं होता बल्कि यहां उपलब्ध लगभग सभी प्रकार के प्रवासी पक्षियों द्वारा ऐसा किया जाता है जैसे कि किंग फिशर, टाइगर पाइचल और लिटल एग्रिट जैसे पक्षी इस रहस्य में मौत का शिकार होते हैं अब आपके मन में ये सवाल उठाहा होगा कि आखिरकार एक साथ इतनी संख्या में पक्षी आत्महत्या करते क्यूं है असम के कछार में इस घाटी के रहस्यों को जानना बेहत जरूरी है पक्षियों के इस प्रकार सामुहिक आत्महत्या के पीछे क्या कारण है इस बात का पता आज तक नहीं लगाया जा सका कई पक्षी विग्यानियों का मानना है कि इस दुरलव घटना की वजह चुम्ब की ये शक्ति है जब नम और कोहरे भरे मौसम में हवाएं तेजी से बहने लगती हैं तो रात के अंधेरे में पक्षी रोशनी के आसपास उड़ने लगते हैं ये ऐसा समय होता है जब वो मधोशी में होते हैं और तेजी से उड़ने के तौरान वो आसपास पेड़ और तीवार से टक्रा कर मर जाते हैं वहीं दूसरी और स्थानिय निवासी इसे भूत प्रेत की बाधा से चोड़ कर देखते हैं हलांकि इस बात का पता लगाने के लिए कई शोध भी हो चुके हैं परंतु प्रकृती के इस गूढ रहस्य के बारे में अभी भी ठोस रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता ये रहस्य एक रहस्य बन कर ही रह गया ऐसे कई और रहस्यों के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही सुल्चे अंसुल्चे रहस्यों के साथ